दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बच्चों को दी जाने वाली एक बहुत ही बढ़िया liquid syrup azithral XL 200 liquid के बारे में पूरा डिटेल्स में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग इसके कंपनी, कॉम्पोजिशंस, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज और इसके प्राइस के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा कंप्लीट ज़रूर देखिएगा ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो friends, azithral XL 200 liquid syrup को एलम्बिक फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी बनाती है और अगर हम लोग इसके कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके प्रत्येक पाँच एम एल कॉन्टेंट्स के साथ Azithromycin 200 mg होता है। साथ ही अगर हम लोग इसके अभी वर्तमान कीमत की बात करें तो एक सौ चौदह रुपये में तीस एम एल की एक बोतल मिल जाती है, साथ ही दो सौ अट्ठाईस रुपये में साठ एम एल की एक बोतल मिल जाती है। दोस्तों बात करें इसके फ़ायदों के बारे में तो दोस्तों ये दवा छोटे बच्चों में इन्फेक्शन को ठीक करने वाली एक एंटीबायोटिक दवा है। जैसे अगर बच्चे के लंग्स में इन्फेक्शन हो गया है, निमोनिया की प्रॉब्लम हो गई है, कान में किसी प्रकार का इन्फेक्शन या फिर दर्द हो रहा है, हाथ और पैरों में सूजन हो गई है, स्किन में एलर्जी की प्रॉब्लम हो गई है, गले में इन्फेक्शन हो गया है यानी गले से घर घर की आवाज़ आ रही है, सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो गई है या फिर पेट और आंतों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है, साथ ही हड्डी और ब्लड में भी किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है, यूटीआई इन्फेक्शन हो गया है यानी मूत्र मार्ग में इन्फेक्शन हो गया है, या फिर बच्चों के नॉर्मल या फिर टाइफाइड वाली बुखार को भी कंट्रोल करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी डॉक्टर और कई प्रकार के बॉडी के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे की बीमारी की कंडीशन को देखते हुए डॉक्टर इस एंटीबायोटिक दवा के साथ और कोई दूसरी दवाई भी दे सकते हैं। जैसे अगर बच्चे को बुखार है तो पैरासीटामोल के साथ इस दवा को दिया जा सकता है। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट है उल्टी होना, कब्ज की प्रॉब्लम होना, नोजिया होना, डायरिया की प्रॉब्लम होना और सर में दर्द करना। इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट है दोस्तों, रेयर है, जल्दी होते नहीं है, होने से बच्चों को ज़रूर दिखाएं। अब हम लोग इसके इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों इसके डोज तो बच्चे के उम्र, वजन और उसकी बीमारी की स्थिति यानी कंडीशन पर डिपेंड करता है। लेकिन अगर हम लोग इसके जनरल डोज की बात करें तो इसे बच्चे को कुछ खिलाने के साथ या उसके बाद में सुबह और शाम दोनों टाइम अगर दो साल से अधिक उम्र का बच्चा है तो उसे ढाई से लेकर पाँच एम एल के बीच दिया जा सकता है। दोस्तों ध्यान रखें कि दवा पिलाने के समय हमेशा दवा के शीशी को अच्छे से सेक करना है यानी अच्छे से हिलाना है। साथ ही दवा को नियमित एक सही समय पर दे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हमेशा लाता रहता हूँ। तो दोस्तों फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ। तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। धन्यवाद।